हेलो दोस्तों, आ, मैंने पिछले अपने वीडियो में डिस्कस किया था कि NEET अब आपका हो चुका है, आपके हाथ में रिज़ल्ट है, आपके हाथ में रैंक है, तो आप कैसे अपना नेक्स्ट स्टेप प्लान कर सकते हैं। ओके, मैं थोड़ा सा अब स्पेसिफिक्स में जाऊंगा। स्पेसिफिक्स मतलब कि Government कॉलेज ही लेना बेटर है या प्राइवेट भी ले सकते हैं, MBBS ही लेना बेटर है या BDS भी ले सकते हैं, BDS बेटर है या BAMS लेना है। तो इस वीडियो में शॉर्ट में मैं आपको ये बताऊंगा कि Government कॉलेज ही लेना चाहिए या फिर प्राइवेट कॉलेज भी आप ले सकते हो। ये मैं MBBS, BDS, BAMS across बात कर रहा हूँ, अक्रॉस द स्पेक्ट्रम, कि आपको अगर Government कॉलेज नहीं मिल रहा है तो आपको क्या प्राइवेट कॉलेज ले लेना चाहिए। तो मैं पहले वीडियो में भी बहुत क्लियरली बता चुका हूँ कि हमें बहुत ही प्रैक्टिकली सोचना है। ये डिसीजंस कभी भी इमोशनल होके मत लीजिए, क्योंकि एज अ किड हम जब बच्चे हैं, बच्चे ही हैं, सत्रह साल के, अठारह साल के, उन्नीस साल के, हम बहुत ही इमोशनल होते हैं, क्योंकि हमारे दिमाग में कुछ ड्रीम्स होते हैं और उसमें से कुछ फेरी टेल्स भी होती हैं दिमाग में। तो इमोशनल डिसीजन नहीं लेना है, इंटेलिजेंट डिसीजन लेना है। इसको ना एक बहुत ही लॉजिकली सोच के, case by case, general generally एक बात नहीं है, केस बाय केस लॉजिकल एक अप्रोच हमको लेना है। लॉजिकल अप्रोच से मेरा मतलब क्या है कि प्राइवेट कॉलेज Government कॉलेज से सोसाइटी में एक ऐसा स्टिग्मा है, ये Government से नहीं कर रहा, ये प्राइवेट से कर रहा है, तो ये तो ख़राब स्टूडेंट है या ये तो पुअर स्टूडेंट है, इसका तो हुआ नहीं, इसको तो पैसा दे के दिलवा दिया। इस तरह की बातें कभी सुननी पड़ती हैं आप लोग को। तो इस तरह की बातें कोई सुनना नहीं चाहता। तो एक सोसाइटियल प्रेशर होता है, एक रिलेटिव्स का फैमिली प्रेशर होता है कि नहीं भाई ये अचीवर है, इसने Government कॉलेज लिया है तो ये अचीवर है। ये सब बातें मत सोचिए, ये सब बातें एक महीने दो महीने बोल के सबने भूल जाना है, यकीन मानिए। और आज से दस पंद्रह साल बाद जब आप फाइनली डॉक्टर बन चुके होगे ना, किसी दोस्त यार रिश्तेदार इवन आपको भी याद नहीं होगा कि कहाँ से MBBS किया था, कहाँ से BDS किया था, कहाँ से BAMS किया था। यकीन मानिए, मतलब ये हम जब वो सब फेज़ क्रॉस कर चुके हैं, तो मैं अपना अगर बात करूँ तो ये सब चीज़ें मतलब पॉइंट ज़ीरो वन परसेंट भी मैटर नहीं करती कि मैंने कहाँ से क्या MBBS किया था, क्या किया था, इट डजेंट मैटर. तो ये सब इमोशनल अप्रोच में नहीं, लॉजिकल अप्रोच में जाना है। तो प्राइवेट कॉलेज अगर आप वो फीस अफोर्ड कर सकते हैं तो एज़ पर मी मेरे हिसाब से कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप बिल्कुल ले सकते हो।
एक साल जो आप वेस्ट करते हो, यकीन मानिए आज से पंद्रह साल बाद उस एक साल में आप उतना कमा लोगे जितना इस प्राइवेट कॉलेज की फ़ीस है। और ये फैक्ट है, ठीक है। और ये कोई गारंटी नहीं है कि अगले साल आपको गवर्नमेंट सीट मिल ही जाएगी NEET में, ऐसी कोई गारंटी नहीं है। अगर आपको इस साल नहीं मिला है तो अगले साल भी हो सकता है आपको नहीं मिले और फाइनली प्राइवेट कॉलेज ही लेना पड़े, है ना। तो एक साल का इम्पोर्टेंस कहीं ज़्यादा है। ये एक साल बाद में एक बहुत ही क्रूशियल रोल प्ले करेगा, क्योंकि आजकल सुपर स्पेशलाइजेशन भी करनी पड़ती है। आपकी पढ़ाई एम डी एम एस पे ख़त्म नहीं होती है, एम डी एस पे ख़त्म नहीं होती है, आपको सुपर स्पेशलाइजेशन करना ही पड़ेगा। मतलब M C H, D M, fellowships, ये सब चीज़ें करनी ही पड़ती हैं आपको, ये कंपलसरी है। ये कोई इंपॉर्टेंट नहीं है कि आप गवर्नमेंट से MBBS कर रहे हो या प्राइवेट से कर रहे हो, पर सुपर स्पेशलाइजेशन इंपॉर्टेंट है। अगर आप यहाँ ड्रॉप्स में ज़्यादा साल वेस्ट कर देंगे तो बाद में आपको सुपर स्पेशलाइजेशन करने के लिए टाइम नहीं बचता है। ये मैं एक बहुत ही आपको प्रैक्टिकल बात बता रहा हूँ जो आपको अभी कोई आइडिया नहीं है। और फिर फाइनली क्या होता है, जब टाइम ही नहीं है क्योंकि शादी हो चुकी है, आप ऑलरेडी बत्तीस साल के हो चुके हो, आपकी शादी हो चुकी है, कईयों के तो एक छोटा बच्चा भी है। अब ये सब जिम्मेदारियों के साथ में पढ़ाई करने से ज़्यादा प्रेशर उस टाइम पे होता है कि आप कमाई करो, आप नहीं पेरेंट्स से पैसा मांगना चाहोगे जब आपकी खुद की वाइफ है, खुद की एक फैमिली है। तो अभी ड्रॉप्स मत लीजिए। अगर आपको प्राइवेट मिल रहा है तो प्राइवेट बिल्कुल ले लीजिए, अगर आप फ़ीस अफोर्ड कर सकते हो तो। आजकल बहुत अच्छे एजुकेशन लोन के स्कीम्स होते हैं जिसमें इंटरेस्ट रेट भी रेट भी उतना नहीं है, तो ये सब करके भी आप प्राइवेट ले सकते हो, ऐसी मेरी एडवाइस है। हाँ, बिल्कुल ही हम अफोर्ड नहीं कर सकते हैं तो हमारे पास कोई चॉइस ही नहीं है, मैं उस केस की बात नहीं कर रहा, मैं उस केस की बात कर रहा हूँ जहाँ पे आप कुछ भी करके प्राइवेट कॉलेज ले सकते हैं। लेकिन मैं आपको कुछ क्राइटेरिया बताऊंगा जो आपको देखने होंगे, फुलफिल करने होंगे, तभी आप वो प्राइवेट कॉलेज उठाइए। ओके, नंबर वन, वो कॉलेज आइडियली पाँच साल पुराना होना चाहिए, जिससे हमें कुछ तो ये आइडिया हो कि उस कॉलेज के पास में क्या परमिशंस हैं, नहीं हैं, और आगे जाके वो सस्टेन कर पाएगा या नहीं कर पाएगा। क्योंकि ऐसे बहुत सारे कॉलेज हैं जिन्होंने ये फर्स्ट ईयर तो पहले साल तो परमिशन निकाल ली रन करने के लिए एमसीआई से, और फिर आपके पास नेक्स्ट ईयर परमिशन चली गई, फिर आ गई, फिर चली गई। तो हमको ऐसा कॉलेज नहीं लेना है। तो ऐसा कॉलेज चूज़ करिए जो एटलीस्ट पाँच साल पुराना हो। पाँच साल की उसकी पूरी हिस्ट्री एक बार देखिए कि पाँचों साल में वो स्टूडेंट का एक यूनिफॉर्म इनटेक हुआ है कि नहीं हुआ है। मतलब कि अगर वहाँ पे सौ बच्चे सौ बच्चों की वहाँ पे कैपेसिटी है, इनटेक है, तो पाँचों साल सौ सौ बच्चे उन्होंने लिए हैं कि नहीं लिए हैं, बैच का गैप तो कहीं नहीं हुआ है। ये एक हमको देखने वाली बात है जो हमें कंफर्म करना ही चाहिए। तीसरा, रिकग्निशन एमसीआई से या जो भी अपनी डेंटल काउंसिल या जो भी बॉडी है उससे रिकग्निशन मिलती है जो कॉलेज को रन करने की, वो पाँचों साल आपके पास रिकग्निशन होनी चाहिए। तो ये आपको कंफर्म करना है। चौथा, कॉलेज जाके विज़िट ज़रूर कीजिए एक बार, ठीक है। पिक करने से पहले कुछ शॉर्टलिस्ट कर लीजिए ऐसे तीन चार पाँच कॉलेज, और कहीं आपको जाना भी पड़े, बंगाल जाना भी पड़े, महाराष्ट्र जाना भी पड़े, कर्नाटका जाना भी पड़े, तो एक बार जाके विज़िट ज़रूर करिए फॉर्म भरने से पहले, और ये देखिए जाके वहाँ पे कि जो वो लोग क्लेम कर रहे हैं वो सारी चीज़ें क्राइटेरिया एक्चुअल में ऑन द ग्राउंड फुलफिल हो भी रहे हैं या नहीं। क्योंकि बहुत सारे कॉलेजेस हैं जहाँ पे बस ऑन पेपर फैकल्टी है, अदरवाइज़ उनको फैकल्टी है ही नहीं। आई मीन रिकग्निशन के लिए एम सी आई की, डी सी आई की या जो भी विज़िट होती है, तब वो लोग वहाँ फैकल्टी एक दिन के लिए बुला लेते हैं बस दिखाने के लिए कि हमारे पास में प्रोफेसर्स हैं। तो ऐसा कॉलेज हमें नहीं चाहिए। वहाँ पे एक कंसिस्टेंट फैकल्टी होनी चाहिए, एक इंफ्रास्ट्रक्चर होना चाहिए। ये नहीं कि बस इंस्पेक्शन है काउंसिल का तब वहाँ पे पेशेंट लिटा दिए, तब वहाँ पे फैकल्टी बुला ली। तो एक बार आप अपना खुद का इंस्पेक्शन ज़रूर करिए। तो ये सारी चीज़ें ध्यान रखिए प्राइवेट कॉलेज लेने से पहले। और अगर ये सब चीज़ें सारे क्राइटेरिया फुलफिल हो रहे हैं और आप अफोर्ड कर सकते हैं प्राइवेट कॉलेज की फ़ीस, तो डेफिनेटली प्राइवेट कॉलेज उठाना एक मच मच बेटर ऑप्शन है बजाय ईयर वेस्ट करने का, क्योंकि बाद में दस साल बाद, बारह साल बाद ये ईयर आपके लिए बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट साबित होगा। Okay, I hope I have made my point very clear and आपको ये मदद करे जो काउंसलिंग आने वाली है आपकी NEET की। अगर कोई भी डाउट्स है feel free to post in comments, और लाइक फॉलो सब्सक्राइब करना मत भूलिए। Thank you.